अगर आपने मेरे चैनल को वितर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जहाँ पे सब्सक्राइब का रेट क्लिक बटन दिख रहा है उसे क्लिक कर दीजे और अगर आपको मेरे लेटेज और न्यू वीडियो देखने है तो प्रेस बेल आइकिन स्मार्टफोन निर्माता कमपनी ओपो के सब ब्रांड रील्म का अगला फ्लेक्शिप हैंसे 15 मई को लाँच किया जा सकता है रेल्मी ने अपने इस अपकमिंग स्मार्टफोन के लिए ऑनलाइन पर एक टीजर भी जारी किया है इस फोन का नाम रील्मी एक्स बताया गया है यह फोन पॉप अप सेल्फी कैमरा जिसका एक सेंसर 48 मेगापिक्सल का होगा और स्नेपड रेगन 855 प्रोसेसर के साथ पेश किया जा सकता है ऐसे में माना जा रहा है कि इस फोन को भारत में भी जल्द ही लॉंच किया जाएगा इसी दौरान रियल्मी एक्स को चीनी लैप्टॉप रिव्यू वीडियो में यूट्यूब पर भी देखा गया है रियल्मी एक्स की आइडियल कीमत मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फ्रील्मेक्स का स्नेपड्रेगन 730 प्रोसेसर वेरियंट 1599 चीनी इवान यानी करीब 16,500 रुप्ये में लॉंच किया जाएगा यह 6 GB RAM और 64 GB स्टोरेज के साथ आएगा वही 6 GB RAM और 128 GB स्टोरेज वेरियंट 1799 चीनी इवान यानी करीब 16,600 रुप्ये में पेश किया जा सकता है इसके अलावा 8 GB RAM और 128 GB स्टोरेज वेरियंट 1999 चीनी इवान यानी करीब 20,600 रुप्ये के साथ लॉंच किया जा सकता है इससे पहले एक लीग सामने आई थी जिसमें बताया गया था कि Realme X Pro नाम से एक अन्य वेरियंट में लॉंच किया जा सकता है यह Snapdragon 855 प्रोसेसर के साथ आएगा जिसकी कीमत 22,99 चीनी युवान यानी करीग 23,700 रुप्ये है यह इसके 6GB RAM और 128GB Storage के साथ पेश किये जाने की उमीद है वही इसके 8GB RAM और 128GB Storage बेरियंट की कीमत 2599 चीनी युवान यानी करीग 26,800 रुप्ये होने की उमीद है Realme X के संभावित फीचर्ज एक वेबसाइट पर इस फोन को लिस्ट किया गया था इसकी लिस्टिंग के मुताबिक फोन में 6.5 इंच का HD Plus डिस्पले दिया जा सकता है साथ ही 3680 mAh की बैटरी भी दी जाने की उमीद है फोन में Dual Rear Camera दिया जा सकता है जिसका Primary Sensor 48MP और Secondary Sensor 5 Megapixel होगा वहीं फोन में 6 जनरेशन Optical Fingerprint तक्नीक पर आधारित इंडिस्पले फिंगर प्रिंट सेंसर दिया जा सकता है फोन को VOC 3.0 फ्लेश चाजिंग स्पोर्ट दिये जाने की भी उमीद है इसके अलावा यह फोन Snapdragon 730 प्रोसेसर और Snapdragon 855 प्रोसेसर के साथ दो वेरियंट में लांच किया जा सकता है देखना यह होगा कि Realme अपना यह flagship phones भारत में कब लांच करेगा और कौन से खास feature देखने को मिलेंगी यह सब हमें आने वाले time पर पता चल जाएगा